यौन उत्पीडन मामले के सुनवाई करते हुए सुप्रिम कोर्ट की जज ने टिपडी करते हुए कहा कि घर में पैसे उधान नहीं देने चाहिए आखिर जज ने ऐसी वाद क्यों कही पूरा केस क्या है आई ये सिलसिलेवार तरीके से समझते हैं ये पूरा मामला एक पती पत्नी का है पत्नी ने अपने पती के खिलाब अनुछेद 32 के तहट सुप्रिम कोर्ट में यौन उत्पीडन को लेकर याचिका दायर की इस याचिका पर सुप्रिम कोर्ट में सोमवार को सुनवाई हुई इस केस की सुनवाई जशिट नागरतना कर थी उन्होंने सुनवाई के दौरान महिला के वकील से कुछ सवाल पूछे वकील का जवाब सुन जश्टिस ने दिलचस्प टिपड़ी कर दी जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है वकील ने बताया कि जिस कंपनी में उनकी क्लाइंट कर्मचारी है वहीं पर उनके पती ए बेंच कर रही थी बेंच ने महिला के वकील से सवाल पूछा कि क्या इस मामले को लेकर पॉक्स कमेटी में शिकायत दर्ज की थी सवाल का जवाब देते हुए वकील ने कहा कि मामले को पॉश कमेटी के सामने उठाया गया था लेकिन कमेटी ने इसे लोकल कमेटी को ट्रांस प्राइबूर्सिस नागरत्ना ने काहा कि इस मामले को हाई कोट लेकर जाना था इस पर वखील ने काहा कि पति-पत्ली साथ नहीं रहते लेकिन एक साथ ऑफिस में काम करते हैं इसके बाद जजनें टिपडी करते हुए कहा इसलिए कहा जाता है कि कभी भी घर में किसी को पैसा वैसा नहीं देना चाहिए टिपडी करते हुए बेंच ने कहा कि वो अनुछेत 32 के तहत इस मामले के सुनवाई नहीं कर सकती इस केस में दमपत्ती को कानूनी सलाह लेनी चाहिए सुनवाई पूरी होने के बाद केस को वापस लेना पड़ा